Shell electron pair repulsion theory. मतलब ये कि इलेक्ट्रॉन जो है, अब इलेक्ट्रॉन जो आउटर मोस्ट ऑर्बिट में इलेक्ट्रॉन है, उस आउटर मोस्ट ऑर्बिट के इलेक्ट्रॉन में आपस में रिपल्सन होता है, क्योंकि आउटर मोस्ट ऑर्बिट क्या है, इलेक्ट्रॉन होने पे वो दोनों क्या है, निगेटिव चार्ज है। अगर निगेटिव चार्ज, इसका मतलब क्या है, दोनों में रिपल्सन होगा। तो हम ये कंसीडर कर रहे हैं कि कोई भी एटम है उसके आउटर मोस्ट ऑर्बिट में जो इलेक्ट्रॉन है, उसी को तो वैलेंस इलेक्ट्रॉन बोलते हैं। आउटर मोस्ट ऑर्बिट में जो इलेक्ट्रॉन है, उस इलेक्ट्रॉन की इलेक्ट्रॉन में जो रिपल्सन हुआ, उस रिपल्सन के बारे में यहाँ पे डिस्कशन करेंगे। वो भी वैसे स्पेसिस के बारे में डिस्कशन करेंगे जो मोनोसेंट्रिक होगा। मोनोसेंट्रिक का मतलब, कहने का मतलब ये कि सेंटर में सिर्फ एक ही एटम होगा, उसके सराउंडेड होगा और सारा एटम होगा। ठीक है, तो पहला ये कि the shape of any monocentric species depends on the arrangement of electrons pair valence shell of central atom. मतलब ये कि अगर मोनोसेंट्रिक एटम है, जैसे C H four, C H four में कार्बन क्या है, मोनोसेंट्रिक एटम है। ठीक है, कार्बन क्या है, मोनोसेंट्रिक एटम है। उस मोनोसेंट्रिक एटम के लिए अगर उसके आउटर मोस्ट ऑर्बिट का इलेक्ट्रॉन जो है किस तरह से अरेंज होगा, वो अरेंजमेंट ही बताएगा शेप ऑफ मोनोसेंट्रिक एटम। फिर से बात बता रहे हैं आपको, अगर आउटर मोस्ट ऑर्बिट में जो इलेक्ट्रॉन है वो कैसे अरेंज है, वो अरेंजमेंट ही बताएगा शेप ऑफ मोनोसेंट्रिक एटम के बारे में। ठीक है, जैसे हम बताएंगे आगे, आगे बताएंगे सी एच फोर के बारे में, एन एच थ्री के बारे में। ठीक है, ये नाइट्रोजन क्या है, मोनोसेंट्रिक है, और किस तरह से अरेंज है, उस तरह शेप कैसा होगा, इसके बारे में ये वैलेंस बॉन्ड थ्योरी बताएगा। उसके बाद पहला स्टेटमेंट हो गया। सेकंड स्टेटमेंट ये है, the electron pair of valence shell central atom are oriented around the central atom such a way to give minimum repulsion. ये क्या है, मिनिमम रिपल्सन। मतलब क्या है, सेंट्रल सेंट्रल एटम के पास इलेक्ट्रॉन इस तरीके से रहेगा, सेंट्रल एटम के पास इलेक्ट्रॉन इस तरीके से रहेगा ताकि मिनिमम रिपल्सन हो। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, क्या होना चाहिए, कम से कम रिपल्सन हो। ठीक है, minimum repulsion so that it can, it can get minimum energy, जिसकी, जिसकी वजह से रिपल्सन कम, रिपल्सन कम होगा तो एनर्जी क्या होगा, कम से कम होगा। जिसमें रिपल्सन ज्यादा होता है उसकी एनर्जी हाई होती है, जिसकी एनर्जी कम से कम है इसका मतलब रिपल्सन उसमें कम, कम, कम से कम है। हेंस मैक्सिमम स्टेबिलिटी, जिसकी वजह से एनर्जी कम होने की वजह से स्टेबिलिटी क्या होगा, मैक्सिमम होगा। ये स्टेटमेंट तो थोड़ा बहुत समझ में आया, इसको और अच्छे ढंग से समझाने की कोशिश करते हैं। मान लो ये, ये तो तुम्हारा ब्लैक कलर दिख रहा है ना, ब्लैक, हाँ, ये सेंट्रल एटम है, ठीक है। ये ब्लैक वाला क्या है, ये सेंट्रल एटम है, ठीक है। और इससे एक बॉन्ड का फॉर्मेशन ये किया, ठीक है, उससे दूसरा बॉन्ड का फॉर्मेशन ऐसे किया। क्लियर है? ये दो, दो क्या है, बॉन्ड का फॉर्मेशन कर रहा है, ठीक है। अब बताओ मुझे, इस बॉन्ड के फॉर्मेशन के वक्त ये, ये दोनों के पास इलेक्ट्रॉन होगा, इस बॉन्ड के फॉर्मेशन में इन दोनों का इलेक्ट्रॉन होगा। अब ये दोनों बॉन्ड इस तरह से रहेगा ताकि कम से कम रिपल्सन हो सके। ये दोनों बॉन्ड, बॉन्ड इस तरह से रहेगा ताकि कम से कम रिपल्सन हो सके। तो कम से कम रिपल्सन होने के लिए इन दोनों को ज्यादा से ज्यादा दूर होना चाहिए। ज्यादा से ज्यादा दूर होगा तभी कम से कम रि-, क्या होगा, रिपल्सन होगा। और ज्यादा से ज्यादा दूर होगा इसका मतलब ये होगा कि कम से कम रिपल्सन हुआ, इसलिए मैक्सिमम स्टेबिलिटी होगी। और ज्यादा से ज्यादा दूर होने के लिए इसका जो चांसेस है दूर होने का सिर्फ यही हो सकता है ऐसे। ये इसका मतलब ये अगर दो बॉन्ड बनाना चाहेगा, अगर सिर्फ बॉन्ड बनाना है तो इसका शेप इस तरीके से होगा, क्योंकि इन दोनों के बीच का जो बॉन्ड एंगल है मैक्सिमम है। और अगर कम से कम रिपल्सन हो रहा है, मिनिमम एनर्जी है और मैक्सिमम स्टेबिलिटी है। मेरी बात समझ में आया? तो सेकेंड स्टेटमेंट यही बोल रहा है कि दोनों बॉन्ड एक दूसरे के मिनिमम रिपल्सन ऐसे अरेंज होगा का-, ताकि मिनिमम रिपल्सन हो। जब मिनिमम रिपल्सन होगा तो एनर्जी भी क्या होगी, मिनिमम होगी। जब एनर्जी मिनिमम होगी तो स्टेबिलिटी क्या होगी, मैक्सिमम होगी। क्लियर है? तो ये सेकंड, सेकंड स्टेटमेंट ये हो गया, ठीक है। नेक्स्ट जो है electron pair of valence shell of central atom. देखो कोई भी सेंट्रल एटम है, मान लो नाइट्रोजन है, ठीक है। नाउ-, नाइट्रोजन की बात करें तो नाइ-, नाइट्रोजन में total number of outermost electron कितना है, five, five. Total outermost electron कितना है, फाइव। लेकिन बॉन्ड कितना बनाएगा, एट माइनस फाइव, थ्री बॉन्ड बना सकता है। Eight minus five total bond three बना सकता है। लेकिन दो इलेक्ट्रॉन ऐसा है जो बॉन्ड का फॉर्मेशन नहीं कर रहा है, बॉन्ड का फॉर्मेशन नहीं कर रहा है, और वो नाइट्रोजन के पास ही है। तो जो बॉन्ड का फॉर्मेशन नहीं कर रहा है वह इलेक्ट्रॉन लोन पेयर कहलाता है। वो क्या कहलाता है, लोन पेयर। इसका मतलब ये हुआ कि कोई भी सेंट्रल एटम होता है जो बॉन्ड का फॉर्मेशन नहीं करता है वो इलेक्ट्रॉन, वो इलेक्ट्रॉन लोन पेयर हुआ, लोन पेयर हुआ। अब बताओ मुझे सेंट्रल मेटल, सेंट्रल एटम के पास दो तरह का इलेक्ट्रॉन है, एक बॉन्ड पेयर इलेक्ट्रॉन और दूसरा इलेक्ट्रॉन कैसा है? Lone pair electron. पहला इलेक्ट्रॉन कैसा है? Bond pair electron. दूसरा क्या है? Lone pair electron. मतलब ये सेंट्रल मेटल, सेंट्रल एटम के पास दो तरह का इलेक्ट्रॉन है, कौन सा? bond पेयर और लोन पेयर। तो यहाँ bond पेयर इलेक्ट्रॉन है और क्या है? Lone pair. Clear बात? तो पहले हम कंसीडर करेंगे, हम जो भी डिस्कशन करेंगे without lone pair, without lone pair, lone pair उसमें नहीं होना चाहिए। मेरी बात समझ में आ रही है? तो हम कुछ एग्जाम्पल से चीज को समझाने की कोशिश करेंगे। मान लो, मान लो दो बॉन्ड बनाना चाहता है कोई भी मॉलिक्यूल्स, है ना, या सेंट्रल स्पेसिस दो बॉन्ड बनाना चाहता है। दो बॉन्ड कहने का मतलब क्या है? ऐसे दो बॉन्ड ऐसे बनाएगा, एग्री? दो बॉन्ड ऐसे बनाएगा। अच्छा बताओ, अ-, अगर बताओ थर्ड बॉन्ड बनाना चाहेगा तो थर्ड बॉन्ड में भी ये सेकेंड स्टेटमेंट को फॉलो करेगा। थर्ड बॉन्ड अगर बनाएगा तो तुमको लगता है कि बॉन्ड ऐसे बनाएगा क्या? सेकेंड स्टेटमेंट क्या बोल रहा है? सेकेंड स्टेटमेंट में मिनिमम रिपल्सन हो, तो अब बताओ मुझे मिनिमम रिपल्सन इन दोनों के बीच के 90 डिग्री, इन दोनों के बीच 180 डिग्री, इसमें रिपल्सन ज़्यादा हो गया, इसमें रिपल्सन कम हो गया। तो ऐसा नहीं है सब में बराबर बराबर रिपल्सन होना चाहिए, क्योंकि स्टेबिलिटी चाहिए। तो ये बॉन्ड ऐसे होकर ऐसे शिफ्ट होगा। इससे क्या हुआ, ये एंगल 120, ये भी एंगल 120, ये भी एंगल क्या है 120। मतलब ये, ये तीनों बॉन्ड 120 से ज्यादा एंगल का नहीं हो सकता। बात समझ में आ रहा है? अगर ये 120 पर है, इसका मतलब ये मिनिमम रिपल्सन है। ये क्या है? मिनिमम रिपल्सन है। अगर ये मिनिमम रिपल्सन है तो इसका मतलब क्या है? मिनिमम एनर्जी है। जब मिनिमम एनर्जी है इसका मतलब क्या है? Maximum stability. कोई कंफ्यूजन? मतलब कि अगर तीन बॉन्ड है तो ट्रायंगुलर शेप बनेगा without lone pair. Keep it mind, बिना लोन पेयर का, लोन पेयर का हम डिस्कशन अभी नहीं कर रहे हैं, विदाउट लोन पेयर सिर्फ बॉन्ड पेयर रहेगा तो सिर्फ अगर तीन बॉन्ड बनता है तो ट्रायंगुलर शेप बनेगा। कोई कंफ्यूजन यहां तक? ट्रायंगुलर शेप बन रहा है कब? जब तीन बॉन्ड का फॉर्मेशन करेगा सेंट्रल एटम, तब, विदाउट लोन पेयर। कोई कंफ्यूजन यहां तक? अगर बताओ मुझे, अगर फोर्थ बॉन्ड, तीन बॉन्ड क्लियर है, अब बात करेंगे फोर्थ बॉन्ड का। मतलब क्या तुमको लगता है कि ऐसे बनेगा क्या? सब 90 डिग्री पे? अच्छा, 90 डिग्री से बड़ा भी कोई एंगल हो सकता है क्या?
अब बताओ मुझे, ये जो तुमको दिख रहा है, एक ये तुम्हारा क्या है, ये दोनों के बीच का एंगल 109 डिग्री होगा, डिग्री 28 मिनट, 109 डिग्री एंड 28 मिनट। अब ये क्या है, इस तरह का क्यों होता है? इसका रीजन यही है कि अगर आप 90 डिग्री पर रखिएगा तो कुछ एंगल जो है 90 डिग्री पे होगा। अगर आप 90 डिग्री पर रखना चाहते हैं, चलिए हम आपके अकॉर्डिंग हम बनाते हैं, ये चा-, चार है 90 डिग्री। अगर चार का चार बॉन्ड को 90 डिग्री पर रखिएगा तो इससे ज़्यादा भी एंगल बना सकता है ना। अभी भी रिपल्सन इसमें ज़्यादा है क्योंकि मैक्सिमम एंगल बना के रखेगा तो 90 से बड़ा जो एंगल बनेगा वही क्या होगा, उसका स्टेबिलिटी होगा। 90 से ज़्यादा जो एंगल बनाएगा वो उसका स्टेबिलिटी को बता-, बताएगा। जितना ज़्यादा एंगल बनाएगा एक दूसरे के साथ उतना ज़्यादा स्टेबल होगा। बस में तो ये जो अपने आप को अरेंज कर कर तुमको लगता है कि इस तरह से बनाएगा, बट इस तरह से ये नहीं बना पाएगा क्योंकि इससे बड़ा भी एंगल पॉसिबल है, इससे बड़ा भी एंगल पॉसिबल है, इसलिए ऐसे नहीं बनाएगा। कैसे? टेट्राहेड्रल। कैसा बनाएगा? टेट्राहेड्रल। अब टेट्राहेड्रल का शेप कैसे होता है पहले ये समझते हैं। देखिए ये आपको एक पिरामिड जैसा दिख रहा होगा, एक दिख रहा होगा पिरामिड, पिरामिड दिख रहा है, ये पिरामिड दिख रहा है आपको, हाँ ना, एस ट्रायंगुलर है ना, इसके ऊपर एक और डाल दिया बॉन्ड। अब ये तुम्हारा क्या हो गया, टेट्राहेड्रल हो गया।
कैमरा स्टैंड की तरह से।
हाँ हाँ ट्राइपोड है, लेकिन थोड़ा सा इसका एंगल ट्राइपोड का जो है ना 109 डिग्री का नहीं है, ये शेप है। अब सुनो इस, इस अरेंजमेंट का क्या खासियत है। मान लो कि अगर कोई भी दो प्लेन, दो बॉन्ड जो है एक प्लेन में रहेगा, कोई भी दो बॉन्ड एक प्लेन में रहेगा और एक एबव होगा तो दूसरा क्या होगा, बिलो होगा। देखते हैं, ये एक प्लेन में है, क्या एबव बिलो, क्या ये एक प्लेन में है, एबव बिलो, ठीक है। तो ये तुम्हारा हर का क्या होगा, यही, ये तुम्हारा क्या है, टेट्राहेड्रल, क्या है ये, टेट्राहेड्रल शेप है। और सबका एंगल कितना होगा, 109 डिग्री 28 मिनट। किसी को कोई कंफ्यूजन, किसी को कोई कंफ्यूजन? तो ये ऐसा शेप क्यों बनाया, क्योंकि मिनिमम एनर्जी और मैक्सिमम स्टेबिलिटी को गेन करने के लिए। क्लियर? चलिए इसके बाद नेक्स्ट आगे लिख।